नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jeet education पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ई मित्र की रेट में जो बदलाव हुआ है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने ई मित्र की रेट में बदलाव कर दी है और एक सितंबर से दोस्तों नए नियम लागू होंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं, अब ऑनलाइन आवेदन के सौ रुपये ले सकेंगे ई मित्र संचालक। सरकार ने दरों में किया संशोधन। एक सितंबर से लागू होगी नई रेट लिस्ट, इसके नहीं होने वाले आवेदन में ले सकेंगे सिर्फ पच्चीस रुपये। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आवेदन जिसमें स्कैन नहीं है कोई भी, उसमें सिर्फ पच्चीस रुपये ले सकेंगे। जबकि आप देखते हैं कि स्कैन नहीं होने वाले आवेदन भी ई मित्र वाले पचास से अस्सी रुपये तक लेते हैं। तो दोस्तों, सरकार ने नियम जारी कर दिया है कि पच्चीस रुपये से ज़्यादा जो आवेदन स्कैन नहीं होते उनमें नहीं ले सकेंगे और जिसमें सात से आठ स्कैन होते हो उनमें सौ रुपये ले सकेंगे। तो देखते हैं यहाँ पर पूरी न्यूज़। प्रतियोगी परीक्षाओं के आवेदन भरने के एवज में अब ई मित्र केंद्र संचालक सौ रुपये तक कमीशन ले सकेंगे। राज्य सरकार ने पिछले दिनों ई मित्र पर दी जाने वाली सेवाओं की रेट रिवाइज करते हुए नई रेट लिस्ट जारी कर दी है। ये रेट लिस्ट एक सितंबर 2019 से लागू होगी। नई रेट लिस्ट में स्पष्ट किया गया है कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में सरकारी योजनाओं के आवेदन भरने में ई मित्र यदि फॉर्म के साथ स्कैन होने वाले दस्तावेजों की संख्या सात से दस से बीच है तो सौ रुपये ले सकेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सात से दस के बीच यहाँ पर स्कैन होने वाले आवेदनों की है तो वे सौ रुपये ले सकेंगे। इसके अलावा ए फोर साइज़ की चार से छः दस्तावेज जिस आवेदन में लग रहे हैं उसके पचहत्तर रुपये और यदि कोई भी दस्तावेज नहीं लग रहा है तो पच्चीस रुपये ले सकेंगे। विभाग ने सभी विभागों की ई मित्रों पर उपलब्ध सेवाओं की रेट भी रिवाइज की है। दरअसल लंबे समय से ई मित्र संचालकों की ये मांग थी कि सरकार रेट रिवाइज करे, क्योंकि मशीनों के सेटअप में काफ़ी खर्चा आता है और उसके एवज में ई मित्रों द्वारा पूर्व में तय की गई दरें काफ़ी कम है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पूर्व में रेटें काफ़ी कम थी, लेकिन फिर भी मतलब काफ़ी ज़्यादा पैसे लेते थे। लेकिन अब यहाँ पर रेटों में बदलाव किया गया है। ऐसे में ई मित्र चलाना मुश्किल हो रहा है। उनका कहना था कि ई मित्र चलाना मुश्किल हो रहा है तो रेट रिवाइज की जाए, तो सरकार ने रेट रिवाइज की है। अब जारी की गई नई दरें एक सितंबर से प्रभावी हो जाएगी। सभी सेवा प्रदाताओं को सूचियाँ भिजवाई जा रही है। इन सेवाओं के बदले बढ़ाई दरें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सरकार ने सिविल पेंशनर मेडिकल डायरी के लिए नई रेट पच्चीस रुपये, जीवन प्रमाण पत्र के लिए पच्चीस, बिजनेस रजिस्टर फॉर्म के पच्चीस और भामाशाह में मोबाइल नंबर एडिटिंग के पच्चीस रुपये और आरपीएससी के आवेदन में एडिटिंग के पच्चीस रुपये किए हैं। पहले इन आवेदनों के दस से पंद्रह रुपये शुल्क निर्धारित था। दो हज़ार के लेन देन पर लगेंगे दस रुपये। ई मित्र केंद्र पर यदि किसी कोई परीक्षा, यूनिवर्सिटी या सरकारी स्कीम की फीस भरी जाएगी तो दो हज़ार रुपये तक दस रुपये और इसके बाद प्रति एक हज़ार पर दो रुपये बढ़ाकर अतिरिक्त शुल्क लिया जा सकेगा। किसी प्रमाण पत्र के पीवीसी प्रिंट के तीस रुपये प्रति कार्ड, डिजिटल साइन युक्त दस्तावेज जो सरकारी स्टेशनरी पर प्रिंट हो रहा है उसके बीस रुपये प्रति पेज और ए फोर सीट के एक तरफ प्रिंट के पाँच रुपये ले दिए जा सकेंगे। इसके अलावा नेट बैंकिंग या इसी अन्य तरह के लेन देन के लिए दस रुपये प्रति लेन देन लिया जाएगा। तो यहाँ पर एक सितंबर से ये रेटें प्रभावी होगी और सरकार ने नई रेट लिस्ट दोस्तों जारी कर दी है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, साथ साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।